तो दोस्तों आपका स्वागत है एक बार फिर से हमारे चैनल नोटबंड में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम class12 Home Science का जो samplepaper आया है सेशन 2023 और 24 के लिए वो डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, फिर इसकी जो आंसर की है वो भी मैं आपको दिखाने वाला हूँ, तो ज़रूर वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। 70 नंबर का आपका Home Science का जो थ्योरी का पेपर है वो होने वाला है, 3 घंटे आपको पूरे टाइम मिलेंगे। अब जो दोस्तों आपका पेपर आएगा, ठीक है, जो boardexam में आएगा या जो samplepaper है, इसमें टोटल 35 क्वेश्चन है, 4 सेक्शन है, ए बी सी और डी। सेक्शन ए में दोस्तों एम सी क्यू है, क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर 14 तक एक एक नंबर के। सेक्शन बी में दोस्तों केस स्टडी वाले क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 15 से लेकर 18 तक, ठीक है, ये भी एक एक नंबर के हैं। सेक्शन सी जो है दोस्तों उसमें 19 से लेकर 25 तक दो दो नंबर के क्वेश्चन है, ठीक है, और क्वेश्चन नंबर 26 से लेकर 29 तक जो है वो तीन तीन नंबर के हैं, ठीक है। फिर आता है सेक्शन डी जिसमें 30 से लेकर 33 तक जो क्वेश्चन है चार चार नंबर के, और क्वेश्चन नंबर 34 एंड 35 ये पाँच पाँच नंबर के हैं, ठीक है। ये आपका पूरा पेपर का पैटर्न है, इससे आपको आइडिया लग जाएगा कि हर तरह के क्वेश्चन इसमें आने वाले हैं। 1 नंबर का आ रहा है, 2 नंबर का, 3 4 5 नंबर तक के क्वेश्चन इसमें आने वाले हैं आपके Home Science के पेपर में। अब पेपर में आपको दिखा देता हूँ, फिर इसकी आंसर की भी दिखा दूंगा। सेक्शन ए जो है एमसीक्यू, ठीक है, आप क्वेश्चन देख सकते हैं। सबसे लास्ट जो कॉलम है, ठीक है, उससे पहले मार्क्स लिखा है, उसके बाद लिखा है टाइपोलॉजी ऑफ क्वेश्चन, किस टाइप के क्वेश्चन है, तो ये सारे एमसीक्यू क्वेश्चन है, ठीक है। इसमें आपको सही ऑप्शन बस बताना है, एक एक नंबर के हैं। सिक्स्थ क्वेश्चन जैसे है, इसमें चॉइस है, आपको दो में से कोई एक बताना है, ठीक है। तो इस तरह से आपको चॉइस भी मिलेगी। इस तरह के क्वेश्चन आप देख सकते हैं, आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। इस samplepaper की प्रैक्टिस कर लीजिएगा ताकि आपको हेल्प मिलेगी। अब जैसे ये वाला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 13, इसमें भी आपके पास चॉइस है, ठीक है। ये 14 तक है आपका सेक्शन ए। फिर सेक्शन बी आता है दोस्तों, केस स्टडी है, ठीक है, केस बेस्ड क्वेश्चन है। और ये जो क्वेश्चन नंबर 15 से लेकर 18 तक है कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन है, ठीक है। आपको ये पैसेज पढ़ना है, फिर उस पर बेस्ड कुछ यहाँ पे क्वेश्चन पूछे गए हैं, आपको सही आंसर बताना है। जैसे 15, 16, ठीक है, 17 असर्शन रीज़न वाला है, और 18वां जो है वो भी असर्शन रीज़न वाला है। तो ये सारे क्वेश्चन हैं कॉम्पिटेंसी बेस्ड, ठीक है। तो ये आपको पढ़ना है इस तरीके से। फिर आता है सेक्शन सी दोस्तों, जिसमें शॉर्ट आंसर वाले क्वेश्चन है। जैसे क्वेश्चन नंबर 19 किस तरह का क्वेश्चन है, शॉर्ट आंसर वाला, 2 नंबर का। क्वेश्चन नंबर 20 भी शॉर्ट आंसर वाला है, 2 नंबर का है, इसमें आपके पास चॉइस भी है। 21 भी है 2 नंबर का, ठीक है, वो भी शॉर्ट आंसर है। 22 दोस्तों कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन है। 23 शॉर्ट आंसर है। 24 में आपके पास चॉइस है और ये भी कॉम्पिटेंसी बेस्ड है। 25 दोस्तों 2 नंबर का है, शॉर्ट आंसर वाला। 26 दोस्तों 3 नंबर का है, कॉम्पिटेंसी बेस्ड है। 27 3 नंबर का है, शॉर्ट आंसर वाला है, ठीक है, इसमें चॉइस भी है। 28 में दोस्तों 2 पार्ट है, ए और बी, शॉर्ट आंसर वाला क्वेश्चन है ये भी 3 नंबर का। 29 में चॉइस है, शॉर्ट आंसर वाला है और ये भी 3 नंबर का है, ठीक है। तो इस तरीके का आपका क्वेश्चन आने वाला है, ठीक है। कई क्वेश्चन में आपको चॉइस दी जाएगी।
फिर आता है सेक्शन डी, जिसमें दोस्तों लॉन्ग आंसर वाले क्वेश्चन है, चार और पाँच नंबर के। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी कॉम्पिटेंसी बेस्ड है, चार नंबर का है। थर्टी वन में चॉइस है, लॉन्ग आंसर वाला क्वेश्चन है, चार नंबर का। थर्टी टू दोस्तों इसमें तीन पार्ट हैं, पहला पार्ट दो नंबर का, दूसरा एक नंबर का और तीसरा एक नंबर का, यानी चार नंबर का एक क्वेश्चन है और ये भी कॉम्पिटेंसी बेस्ड है। थर्टी थ्री जो है दोस्तों ये भी चार नंबर का है, कॉम्पिटेंसी बेस्ड है, इसमें भी तीन पार्ट हैं, एक एक और लास्ट पार्ट है दो नंबर का। थर्टी फोर में दोस्तों ए और बी, ए और बी दो में से आपको कोई एक क्वेश्चन करना है, पाँच नंबर का है, ये लॉन्ग आंसर वाला है, ठीक है। फिर थर्टी फाइव दोस्तों कॉम्पिटेंसी बेस्ड है, ये पाँच नंबर का है, ठीक है। पहला पार्ट एक नंबर का है और दूसरा जो पार्ट है बी वाला वो चार नंबर का है। ये आपका दोस्तों पूरा पेपर था, इसमें थर्टी फाइव क्वेश्चन थे, पाँच नंबर के, चार नंबर के, तीन नंबर के, दो नंबर के और एक नंबर के। इन सभी तरह के क्वेश्चन आपको मिल गए इसमें। एसर्शन रीजन वाले भी थे, एमसीक्यू भी थे, मैच करने वाले भी थे, केस स्टडी सारे थे, ठीक है। तो इस तरीके का आपका पेपर होने वाला है पूरा मिक्सचर, तो आपको अच्छे से प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, ठीक है दोस्तों। आपने पेपर तो देख लिया, अब इसके जो सही आंसर हैं, ठीक है, किस क्वेश्चन का क्या आंसर होने वाला है, Markingscheme किस तरीके से होने वाली है। तो चलिए दोस्तों, अब जो आपका Home Science का मैंने sample paper दिखाया, इसकी ऑफिशियल Markingscheme मैं आपको दिखा लेता हूँ। तो दोस्तों अभी जो आपने Home Science class12 का sample paper देखा, उसी के ऑफिशियल Markingscheme है, तो एक एक करके आप आंसर देख लीजिए, ठीक है। सेक्शन ए जो था एमसीक्यू वाला, सबके आंसर आप देख सकते हैं। फर्स्ट का सी है, सेकंड का सी, थर्ड का ए, फोर्थ का ए, फिफ्थ का सी है। सिक्स्थ में दो क्वेश्चन थे, पहले का डी है और दूसरे का बी है, दो में से आपको एक करना था। सेवेंथ का, एट्थ का दोनों का ए है, नाइन्थ का सी, टेंथ का, इलेवेंथ दोनों का बी, ट्वेल्थ का सी है। थर्टीन्थ में दो क्वेश्चन थे, पहले का ए है और दूसरे का सी है, आपको एक करना था कोई सा। फोर्टीन्थ का ए है दोस्तों। फिर सेक्शन बी जो थी जिसमें केस स्टडी पे बेस्ड क्वेश्चन थे, तो फिफ्टींथ का सी है, सिक्सटीन्थ और सेवनटीन्थ का ए है और एटीन्थ का सी है, ठीक है। फिर आता है सेक्शन सी जिसमें शॉर्ट आंसर वाले क्वेश्चन थे, तो यहाँ पे पॉइंट्स लिख रखे हैं, ठीक है दोस्तों, आप देख सकते हैं। जैसे क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, आपको कोई चार पॉइंट लिखने थे, दो नंबर का एक क्वेश्चन था, यहाँ पे छः पॉइंट लिखे हैं, लेकिन आप इनमें से कोई चार पॉइंट लिख सकते हैं या इसके अलावा भी चार रिलेटेड पॉइंट्स लिख सकते हैं। जैसे ट्वेंटी वाला है, इसमें भी आपको चार स्टेज डिफाइन करनी थी, या तो आपको नीचे वाला जो है क्वेश्चन बताना था, चार ड्यूटी या रिस्पॉन्सिबिलिटी बतानी थी, ठीक है। तो ये भी दो नंबर का क्वेश्चन था। फिर ट्वेंटी वन जो है दोस्तों फोर ऑब्जेक्टिव्स आपको बताने थे डाइट थेरेपी के, ठीक है, ये भी चार दो नंबर का क्वेश्चन था। ट्वेंटी टू में दोस्तों दो रीज़न बताने थे आपको, ठीक है, और दो रीज़न यहाँ पे तीन दिए हैं, लेकिन आपको कोई दो लिखने थे, ठीक है। आप आराम से देख सकते हैं आंसर किस तरीके से आपको लिखना है पॉइंट वाइज। ट्वेंटी थ्री में दोस्तों चार फैक्टर बताने थे, ये भी दो नंबर का क्वेश्चन था। ट्वेंटी फोर में भी दोस्तों पहले में या तो आपको दो कोर्सेज बताने थे और या फिर आपको चार स्किल बतानी थी, इनमें से कोई एक करना था, ये दो नंबर का था। ट्वेंटी फाइव जो है दोस्तों ये भी दो नंबर का क्वेश्चन था, इसमें दो रोल्स बताने थे सी एस ई के, या फिर दो रोल्स आपको बताने थे डब्ल्यू टी ओ के, ठीक है।
ये आप देख सकते हैं, इस तरीके का आपका ये पेपर था, उसके आंसर आप आराम से देख लीजिए। ट्वेंटी सिक्स में दोस्तों तीन नंबर का था, आपको इनको कंपेयर करना था तीनों टाइप्स को, ठीक है। ट्वेंटी सेवन ये भी तीन नंबर का था, इसमें चॉइस भी थी, ठीक है। आप देख सकते हैं किस तरीके से आपको आंसर लिखना है, एग्जाम्पल लिखने हैं, पॉइंट्स लिखने हैं, ठीक है, तब आपको पूरे नंबर मिलेंगे। ट्वेंटी एट भी दोस्तों तीन नंबर का था। ट्वेंटी नाइन आप देख लीजिए, इसमें चॉइस भी थी आपके पास। फिर आता है सेक्शन डी लॉन्ग आंसर वाले, जिसमें क्वेश्चन है चार और पाँच नंबर के। क्वेश्चन नंबर थर्टी चार नंबर का था, ठीक है। फिर थर्टी वन जो है दोस्तों वो भी चार नंबर का आप, आप देख सकते हैं, इसमें चॉइस भी थी आपके पास, ठीक है, या तो आप नीचे वाला क्वेश्चन करिए या ऊपर वाला। फिर थर्टी टू है दोस्तों, ये भी चार नंबर का क्वेश्चन था, ठीक है, इसमें भी कई सारे पॉइंट्स आपके लिए लिखे गए हैं। फिर थर्टी थ्री है चार नंबर का, ठीक है दोस्तों। फिर आते हैं थर्टी फोर क्वेश्चन जो पाँच नंबर का था, ठीक है, आप देख सकते हैं सभी के आंसर यहाँ पे अच्छे से पॉइंट वाइज डिफाइन कर रखे हैं और इसमें चॉइस भी थी, चॉइस वाले क्वेश्चन के भी यहाँ पे आंसर दिए गए हैं। फिर आता है लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, ठीक है दोस्तों, ये भी पाँच नंबर का था और ये आप इसके आंसर यहाँ पे देख सकते हैं। तो ये दोस्तों मैंने आपको Markingscheme दिखा दी Home Science के पेपर की। इससे पहले मैं आपको Question Paper भी दिखा चुका हूँ, sample paper जो आया है, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपने sample paper देख लिया होगा, आंसर की देख के आपको आइडिया लग गया होगा कितने नंबर का है तो आपको कितने पॉइंट्स लिखने हैं, किस तरीके से आपको एग्जाम्पल देना है, किस तरीके से टेबल बनानी है, किस तरीके से मेन पॉइंट्स को हाईलाइट करना है, ये सारी चीज़ें आपको ज़रूर आइडिया लग गया होगा, ठीक है। इसकी प्रैक्टिस ज़रूर कर लीजिएगा दोस्तों, ठीक है, तभी आपका पेपर जो है अच्छा जाने वाला है, ठीक है। ये आपका boardexam का भी सेम पैटर्न होने वाला है। तो आपसे फिर मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में किसी और सब्जेक्ट के sample paper के साथ या किसी और टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye bye, see you again and thanks for watching.